नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है सृष्टि की आदि ज्ञान पुस्तक वेद का महत्व और हमारा कर्तव्य। आज के इस लेख के लेखक है वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिकलेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद। आइए विषय की ओर चलते हैं। ऋषि दयानंद ने अपना जीवन ईश्वर के सत्य स्वरूप की खोज एवं मृत्यु पर विजय पाने के उपायों को जानने के लिए देश के अनेक स्थानों पर जाकर विद्वानों की संगति, दुर्लभ पुस्तकों के अध्ययन में बताया था। इस प्रयोजन के लिए ही उन्होंने अपने माता पिता सहित बंधु बांधवों, कुटुंबियों, जीवन के सभी सुखों का त्याग किया था। ऋषि दयानंद अपनी आयु के बाईसवें वर्ष में अपने घर और परिवार के सदस्यों से दूर चले गए थे। जीवन का एक एक पल उन्होंने अपने मिशन और लक्ष्य को अर्पित किया था। अथक तप और पुरुषार्थ से वह अपने उद्देश्य में सफल हुए थे। वह एक सच्चे योगी थे जो लगभग 18 घंटे की निरंतर समाधि लगा सकते थे। उन्होंने उस समाधि अवस्था को प्राप्त किया था जिसे लाखों और करोड़ों मनुष्यों में से कोई एक साधक प्राप्त कर पाता है। हम जानते हैं कि समाधि अवस्था में योगी साधक उपासक को सर्वव्यापक सृष्टि के रचयिता ईश्वर का साक्षात्कार होता है। ऋषि दयानंद समाधि का अभ्यास यदा कदा नहीं अपितु प्रायः प्रातः और रात्रि प्रतिदिन दोनों समय करते थे। इस अवधि में उन्हें ईश्वर का साक्षात्कार हुआ करता था। स्वामी दयानंद जी सिद्ध योगी तो बन ही चुके थे, परंतु वेद और आर्ष विधि की विद्या प्राप्ति उन्हें सन अठारह सौ तिरसठ में गुरु विरजानंद सरस्वती से मथुरा में दीक्षा लेने पर हुई। विद्या प्राप्ति के बाद ऋषि दयानंद जी को अपना कर्तव्य निर्धारित करना था। इस कार्य में उनके विद्या गुरु स्वामी विरजानंद जी ने प्रेरणा और सहयोग प्रदान किया था। उन्होंने ऋषि दयानंद को बताया कि संसार से अविद्या दूर करने का प्रयत्न करें, जिससे लोग अज्ञान, अंधविश्वास, मिथ्याचरण से बचें। मिथ्या भक्ति और उपासना के स्थान पर वह कर्तव्य ईश्वर की यथार्थ उपासना को जानकर उसे उपासना करें और लाभान्वित हों। उपासना के लाभ ऋषि दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश में वर्णित किए हैं। स्वामी विरजानंद जी के इस सुझाव को अपनाने से देश और समाज के सभी मनुष्यों सहित प्राणी मात्र का उपकार होना था। ऋषि दयानंद ने अपने गुरु जी की बात को उचित और हितकर जानकर स्वीकार किया था। गुरु विरजानंद जी से मथुरा से विदा लेकर स्वामी जी आगरा आए थे। आगरा में लगभग दो वर्ष और कुछ कम अवधि तक रहकर अविद्या दूर करने के उपायों, सद्धर्म प्रचार की शैली निर्धारित करने पर गंभीरतापूर्वक विचार किया था। वेदाध्ययन में सबसे अधिक महत्व वेदांग के अंतर्गत शिक्षा, व्याकरण, निरुक्त का ज्ञान होना है। इनकी सहायता से वेद मंत्रों के प्रत्येक पद का अर्थ ज्ञान होने सहित मंत्र के अर्थ और तात्पर्य संगति लगाई जा सकती है। ऋषि दयानंद इन तीन वेदांगों सहित अन्य तीन वेदांगों छंद, कल्प और ज्योतिष में भी प्रवीण थे। इस कारण उनका किया हुआ वेदभाष्य जहां एक सिद्ध योगी, ऋषि, आप्त पुरुष सहित वेदों के अंग उपांगों के विद्वान का हुआ भाष्य है, वहीं उनका भाष्य वैदिक परंपराओं को अपने जीवन में धारण किए हुए एक पूर्ण और सिद्ध विद्वान का किया हुआ भाष्य भी है। ऋषि दयानंद के वेद भाष्य सहित सभी ग्रंथों का महत्व अवर्णनीय है। ऋषि के ग्रंथों का अध्ययन करने और उनके अनुकूल आचरण करने से मनुष्य का जीवन सफल होकर धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष प्राप्ति के मार्ग पर अग्रसर होता है।
वेद मार्ग पर चलने से सभी मनुष्यों का जीवन संतोष और सुखपूर्वक व्यतीत होकर परजन्म को सुधारने, उसकी उन्नति में सहायक सिद्ध होता है। अतः संसार में प्रत्येक मनुष्य के लिए ऋषि दयानंद के वेदभाष्य सहित उनके ग्रंथों का अध्ययन, आचरण परम धर्म है और परम कर्तव्य है। जो मनुष्य ऐसा करते हैं वह जन्म जन्मांतरों में उन्नति को प्राप्त होकर मानव जीवन के लक्ष्य की प्राप्ति में अग्रसर होकर लाभान्वित होते हैं। अतः सभी मनुष्यों को अज्ञान दूर करने के लिए सभी प्रकार के स्वार्थों का त्याग कर ऋषि दयानंद के ग्रंथों का अध्ययन, उनको उपयोगी पाने पर उनका आचरण अवश्यमेव करना चाहिए। मनुष्य जीवन को वैदिक जीवन पद्धति से अच्छे प्रकार से जीने का संसार में अन्य कोई जीवन मार्ग और जीवन पद्धति नहीं है वैदिक जीवन पद्धति से। ऋषि दयानंद ने वेदों का प्रचार करने से पूर्व वेदों को प्राप्त किया, उनका अधोपांत अध्ययन कर उनकी महत्ता की पुष्टि की। उन्होंने पाया कि वेद में सर्वत्र विद्यायुक्त बातें ही हैं, अविद्या कंचित भी नहीं है। उनके लिए ऐसा करना आवश्यक था। इसीलिए यदि कोई उनकी मान्यताओं के विरुद्ध प्रमाण उपस्थित कर देता तो उन्हें उत्तर देने में कठिनाई हो सकती थी। वेद सब सत्य विद्याओं का पुस्तक है। इस निर्णय को करने में स्वामी दयानंद जी को समय लगा। निश्चित हो जाने पर उन्होंने वेद का प्रचार करना, वेद विरुद्ध मान्यताओं और सिद्धांतों का खंडन करना आरंभ कर दिया। वेद प्रचार से पूर्व वह आश्वस्त थे कि वेदों में ना तो मूर्ति पूजा का विधान है अथवा ना ही किसी प्रकार की जड़ मूर्तियों की पूजा कहीं की प्रेरणा है। अवतारवाद के समर्थन में भी वेदों में कहीं कोई वचन और कथन उपलब्ध नहीं है। मृतक श्राद्ध का भी वेदों में कहीं उल्लेख नहीं है, ना ही इसका किसी प्रकार से समर्थन होता है। फलित ज्योतिषी का प्रचलन भी वेद विरुद्ध था, जिसका किसी भी विद्वान को अद्यावधि कोई प्रमाण नहीं मिला है। ऋषि दयानंद जी की दृष्टि में वेदों का ज्ञान मनुष्य मात्र के लिए था। वेदों पर द्विजेतर लोगों का अध्ययन अध्यापन पर जो प्रतिबंध थे वह भी विद्वानों और पंडितों के कपोल कल्पित विधान और विचार थे। ऋषि दयानंद ने ही स्त्री और शूद्रों सहित प्रत्येक मनुष्य को वेदाध्ययन का अधिकार दिया। इसके समर्थन में यजुर्वेद का एक मंत्र प्रस्तुत कर सभी जन्मना ब्राह्मणों और विद्वानों को निरुत्तर कर दिया। विवाह के संबंध में भी ऋषि दयानंद ने वेदों के अनुकूल मनुस्मृति के तर्क और बुद्धियुक्त विधानों का सत्यार्थ प्रकाश आदि ग्रंथों के माध्यम से प्रचार किया। राजनीति विषयक नीतियों के संबंध में भी वह रामायण और महाभारत आदि ग्रंथों सहित नीति ग्रंथों को स्वीकार करते थे। सत्यार्थ प्रकाश के षष्ठम समुल्लास में उन्होंने राजधर्म विषयक वेद एवं मुख्यतः मनुस्मृति के आधार पर ही राजधर्म का निरूपण किया है। अतः ऋषि दयानंद ने वेदों को नित्य और ईश्वर प्रणीत न केवल स्वीकार किया है, अपितु अनेक प्रमाण भी अपने ग्रंथों में इसके दिए हैं। ऋषि दयानंद ने वेदों को युक्ति, तर्क, प्रमाणों के साथ सर्वोपरि धर्मग्रंथ स्वीकार करने सहित वेदों को स्वतः प्रमाण भी स्वीकार किया है। ऋषि दयानंद को वेद कब, कहाँ, किससे प्राप्त हुए, इस पर ऋषि जीवन से संबंधित साहित्य में प्रकाश नहीं पड़ता। वर्तमान समय में हमें चारों वेद ग्रंथ रूप में अनेक प्रकाशकों, पुस्तक विक्रेताओं से उपलब्ध होते हैं। ऋषि दयानंद के काल में वेद किसी भी पुस्तक विक्रेता और प्रकाशक को उपलब्ध नहीं थे 1825 से अठारह के मध्य। वेदों का कभी किसी ने प्रकाशन किया हो इसका उल्लेख नहीं मिलता है। उस समय प्रोफेसर मैक्समूलर द्वारा अंग्रेजी में अनुवादित और संपादित ऋग्वेद का अनुवाद इंग्लैंड में प्रकाशित अवश्य हुआ था। बाद में स्वामी दयानंद जी को इसकी प्रतियां और सहयोगियों से जयपुर के पुस्तकालय से प्राप्त करके देखने के लिए सुलभ हुई थी। स्वामी जी से पूर्व आचार्य सायण ने संस्कृत में चतुर्वेद का भाष्य किया था। यह भाष्य स्वामी दयानंद जी को सुलभ था। इसका प्रमाण स्वामी दयानंद जी द्वारा अपने भाष्य और लेखों में सायण भाष्य की समालोचना और समीक्षा करना है। हम नहीं जानते कि ऋषि दयानंद के समय और उनके पूर्व सायण का भाष्य देश में किसी प्रकाशक ने प्रकाशित किया था। हो सकता है किया हो और हो सकता है कि ना भी किया हो। हमें प्रतीत होता है कि स्वामी दयानंद जी को वेद प्राप्त करने में भी अत्यधिक पुरुषार्थ करना पड़ा। किसी ऐसे व्यक्ति को ढूंढना पड़ा जिसके पास चारों वेदों की हस्तलिखित संहिताएं थीं, जिसने स्वामी जी की अनुरोध पर उन्हें चारों वेद भेंट स्वरूप प्रदान किए थे। हमारा अनुमान है कि धौलपुर या करौली आदि स्थान पर किसी स्वामी किसी स्थान से स्वामी जी को यह वेद प्राप्त हुए थे। उसके बाद सन अठारह सौ सड़सठ में हरिद्वार में कुंभ में पहुंचे स्वामी जी तो चारों वेद उनके पास उपलब्ध थे। इसका उल्लेख पंडित लेखराम जी लिखित ऋषि जीवन चरित्र में मिलता है। ऋषि जीवन चरित्र में वर्णन हुआ है कि हरिद्वार के कुंभ मेले में देहरादून के कबीरपंथी साधु स्वामी महानंद जी ने ऋषि दयानंद के डेरे में चारों वेद देखे थे और उनके विषय में ऋषि दयानंद से बातें भी की थी। ऋषि दयानंद ने वेद प्राप्ति में जो पुरुषार्थ किया वह अत्यंत प्रशंसनीय है। यदि वह वेद प्राप्त कर वेदों का प्रचार करने सहित वेद भाष्य का महान कार्य न करते तो आज हम वेद के मंत्रों के सत्य अर्थों से वंचित रहते। स्वामी जी ने वेद भाष्य करते हुए जिस प्रकार प्रत्येक मंत्र का पदच्छेद, अन्वय संस्कृत भाषा में पदार्थ, हिंदी भाषा में पदार्थ और भावार्थ किया है, कुछ स्थानों पर कुछ मंत्रों के सायण आदि भाष्यकारों की समालोचनाएं भी की है। वह ऋषि दयानंद जी के उच्च कोटि के ज्ञान, उनकी योग्यता, ईश्वर के उन पर सहाय तप और पुरुषार्थ के कारण संभव हुआ है। हमें यह सब लाभ ऋषि दयानंद के वेदभाष्य और इतर ग्रंथों के अध्ययन से अनायास ही सरलता, अल्प प्रयास और पुरुषार्थ से प्राप्त हो जाते हैं। इस कारण हम वेद भाष्य का महत्व नहीं जानते। वेद हमारा सर्वस्व है। वेद साक्षात ईश्वर की वाणी और उनका दिया हुआ ज्ञान है। वेद मंत्रों के कर्ता ऋषि नहीं अपितु इन मंत्रों के कर्ता और प्रदाता स्वयं परमेश्वर हैं। इस दृष्टि से वेद के प्रत्येक मंत्र, प्रत्येक पद, शब्द का महत्व है। हमें अपने जीवन में वेदों के स्वाध्याय को महत्व देना चाहिए। वेदों के प्रचार, वेद वेदाचरण से ही मनुष्यों के मध्य खड़ी की गई मत मतांतर, जातिवाद सहित ऊंच नीच की अवांछनीय दीवारों को ध्वस्त किया जा सकता है। एक श्रेष्ठ विचारों वाले विश्व समाज का निर्माण किया जा सकता है। हमें वेदों का स्वाध्याय करने के साथ अपने निकटवर्ती बंधुओं में भी वेदों के संदेश को पहुंचाना है। इसी से मानव मात्र का हित होगा। ओम। अन्य इस तरह के वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।